वेलकम टू गाइस, मेरे चैनल में आपका स्वागत है और नए ब्लॉग के साथ मैं आपके साथ हाजिर हूँ। तो दोस्तों आज का ब्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और कुछ ऐसी जगहों का विज़िट कराने जा रहा हूँ जो jamshedpur में काफ़ी ज़्यादा पुराने हैं और आज से लगभग करीब 68 इयर्स ओल्ड है वो, जहाँ मैं विज़िट करने जा रहा हूँ। और मेरे वीडियो में पूरा बने रहिए, तभी पता चलेगा कि वो जगह कौन सा है और कैसा है, क्योंकि अगर आप स्किप करते हुए देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा जगह है। तो वीडियो को पूरा देखिए, पूरा बने रहिए और अगर वीडियो में नए हो तो like करें, subscribe करें और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि ऐसे ही ब्लॉग का वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं। और वो जगह जो है वो आज से लगभग 68 इयर्स ओल्ड है। तो चलिए दिखाते हैं कि कौन सा जगह है और वो जगह कैसा है। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों आज जिस जगह का मैं विज़िट कराने जा रहा हूँ वो है Mango GEL Church, जिसका फुल फॉर्म है गॉसनर एवेंजेलिकल लूथरन कलीसिया, और ये साउथ ईस्ट डायोसिस में आता है। और जो हमारा ये जो चर्च है ये काफ़ी पुराना है और इसका जो स्थापना किया गया था, जब इसका फाउंडेशन रखा गया था, वो रखा गया था 12/11/1978, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और इसका जो आधारशिला रखी गई थी वो रखी गई थी पादरी एम पीटर्स के द्वारा, जो चेयरमैन थे गॉसनर मिशन क्यूरोटोरियम बर्लिन, जो पश्चिमी जर्मनी में था, और उसी के द्वारा यहाँ पे आधारशिला रखा गया था। और दोस्तों ये जो चर्च है बन के कंप्लीट हुआ था हम लोग का 29/12/1985 में, और जो इसका स्थापना किया गया था वो भी जो हमारे पूर्वी जर्मनी से आए थे डॉक्टर विलीवुड जैकब के द्वारा इससे संस्कार किया गया था। और जिस जगह का बारे में बता रहा हूँ वो जगह इससे भी पुराना है, यानी कि जो आ, और यहाँ पे आ, एक GEL Church का अपना स्कूल है जो इससे भी पुराना है और इसका स्थापना किया गया था 1954 में। तो सोच सकते हैं कि काफ़ी पुराना है, कम से कम 68 इयर्स हो रहा है। तो चलिए इसका विज़िट करवाते हैं।
तो दोस्तों ये है Mango Gitilpee Church का स्कूल जिसके बारे में बत, मैं बता रहा था और ये काफ़ी पुराना है और इसका जो स्थापना किया गया था 1954 में किया गया था और आज से करीब 60 इयर्स इयर्स पहले इसका स्थापना किया गया था। और जो हमारा जो Mango मंडली का जो चर्च है पहले यहीं पर चला करता था जब हमारा चर्च नहीं बना हुआ था। उस समय यहीं पे चर्च जो आराधना था यहीं पे चलाया जाता था। और उसके बाद जब चर्च कंप्लीट हो गया तो जो हमारा आराधना है वो GL church Mango new building में चलने लगा और उससे पहले यहीं पर चलता था। तो चलिए स्कूल के अंदर लेके चलते हैं और दिखाते हैं कि ये कैसा है। तो दोस्तों ये आ, जो है ये स्कूल के क्लासरूम्स है और ये जहाँ दिख रहे हैं ये शिक्षक कक्ष है और इसके आगे चलते हैं और ये है वन क्लास और इसके आगे भी बहुत सारे क्लास है, जैसे इसके आगे ये है क्लास टू और यहाँ पे कुछ लिखा गया है <laughs> तो आप देख ही सकते हैं। और ये है हम लोग की पुण्यता। <laughs> तो चलिए आगे लेके चलते हैं आपको। तो यहाँ पे बहुत सारे कक्ष हैं, जैसे कि एक बिल्डिंग में यहाँ पे थ्री क्लास तक है और जो आपको दूसरा बिल्डिंग लेके चलते हैं, जो हमारा दूसरा बिल्डिंग है इस तरफ से जाता है और यहाँ पे काफ़ी सारे गमले रखे हुए हैं। और यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पे सरकारी छपा हुआ है जो सरकार के द्वारा दिया गया है। इसको पढ़ते हैं, जिला शिक्षक अधीक्षक पूर्वी सिंहभूम jamshedpur. और दोस्तों ये मैं बताना चाहूँगा कि ये जो चर्च का स्कूल है वो आ, मिशन स्कूल के साथ साथ एक गवर्नमेंट स्कूल भी है। और यहाँ पे एक प्राइम मतलब कि ये स्कूल प्राइमरी स्कूल ही है और हाई स्कूल नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये काफ़ी पुराना है और जो ये बिल्डिंग जो दिख रहा है इसी बिल्डिंग में जो हमारा चर्च बनने से पहले आराधना चला करता था, इसी बिल्डिंग में चला करता था। और दोस्तों ये जो बॉक्स दिख रहा है ये है कंप्लेन बॉक्स। अगर आपको कोई कंप्लेन होता है तो आप इसमें आपका सजेशन या कंप्लेन डाल सकते हो। और ये जनरली सरकारी स्कूल में नहीं होता है, लेकिन हमारा ये जो मिशन स्कूल है बोल के यहाँ पे कंप्लेन बॉक्स डाला गया है। <laughs> तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
तो दोस्तों आइए इसके ऊपर का स्ट्रक्चर को दिखाते हैं। तो दोस्तों ये जैसे कि ऊपर का स्ट्रक्चर है ये पूरी तरह से लकड़ी का ही बना हुआ है और यहाँ पे किसी समय में खपरा लगा हुआ था, परंतु अब इसे काफ़ी पुराना हो चुका था, इसलिए अब खपरा को हटा के इसे एल्बेस्टर डाला गया है। और ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है लकड़ी का ये काफ़ी पुराना है और जब इसका निर्माण हुआ था जिस तरह से, यानी कि 54 में जब ये बना था इसी तरह से बना हुआ था। हालांकि उस समय खपरे लगे हुए थे, लेकिन अभी इसे चेंज करके एल्बेस्टर लगा दिया गया है। और दोस्तों इस साइड काफ़ी ज़्यादा फूल पौधे भी लगे हुए हैं और गार्डनिंग भी किया गया है। आई होप कि आपको ये स्कूल काफ़ी अच्छा लगा होगा और ये काफ़ी ज़्यादा पुराना है, इसीलिए मैंने इसका वीडियो अपलोड किया है।
तो दोस्तों इस तरह से था आज का ब्लॉग। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो like करें, subscribe करें और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि ऐसे ही ब्लॉग का वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।